अस्सलाम अलेकुम विल्कम और विल्कम बैक टू में चैनल है दर बड़ी टंग्स किचन आज हम बनेंगे चुगुर का सालन चुगुर को इस तरह से काड़िया निकालके तोड़के रख लेना यह देखिए इस तरह से सखत काड़िया रहते हैं इसमें थोड़ा कच्राइब तो साफ करेंना अब हम पूकर में चार प्यास की प्यास काटके ले लिए बड़ी साइस की प्यास ली में तो बटन दाल देंगे दो के मतन आप अपनी हिस्साब से लेजी हैं अदर गलेशन का पेक्ष दाल देंगे वन स्पुन से थोड़ा बढ़किये हल्दी दाल 1,2ॽ एलाल मिर्स पर्र दाल दाल मिर्स पर्र आपने टेस्ट के साथ से दालें नमक दाल दाल दिंगे नमक भी आपने हयोज से लिजिए कुपिंग ओएल दाल देंगे जाने हुआ हुआ है कुछ देर तक हम इसी तरह से भून लेना हम अब इसमें एक टमाटा काटके दाल देंगे थोड़ी को तमीर दाल देंगे कटकर पानी दाल देंगे एक ग्लास जितना मिला लेंगे सभी चीज़ों को अब ढकन ढापके हम प्यास और गोश गलने तक पका लेना यह देखिए प्यास को और टमाटा कच्छे से भून लेंगे हम चुगर दालने से पहले प्यास को अच्छा भून लेना ने तो प्यास ने भूने जाती सीजन चल रहा चुगुर का वो अच्छा बनता सालन है अगर आप बना रही चुगुर का सालन तो इस रेसिपी को जरूर ट्रै किजिए प्यास को अच्छे से भून ली में यह देखिए प्यास और टमाटे भूने गए अब हम इसमें हरी मिर्ची काटके दाल देंगे प्यास से छेहरी मिर्चीले में अब हम चुगुर दाल देंगे चुगुर को साफ करके धोके दाली में मिला लेंगे अच्छे से अब हम इसमें एक कप से भी कम जितना पानी दाल देंगे अब हम ढकन ढापके दो से तिन सीटें तक पका लेंगे चेक कर लेंगे देखिए पानी भी थोड़ा कम हो गया इसमें का फिट से थोड़ी देर के लिए हम भुन लेंगे चुगुर को पानी और थोड़ा सुपने तक पका लेंगे हम इसको दो तरह से पकाते कुछ लोग चुगुर को गला अलक से गला के घोट के भी दालते इसमें ऐसा दालने से भी अच्छा होता धकन ढापके पानी सुखने तक पका लेंगे यह दीखे पानी भी सुगया और तेल भी आ गया रेडी हो गया चुगुर का सालन अगर आपको और ड्राई होना है तो और थोड़ी देड तक पकाई आप अगर आपको थोड़ा लूज होना है तो बराबर ही तो यह थी आट की रेसिपी समर स्पेशल चुगुर गोश का सालन अगर यह रेसिपी आप पच्छी लगी तो वीडियो के लाइक कीजी शेर कीजी और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए थैंक्स पर वाचिंग मिलते हैं गली वीडियो मेला आपिस